हेलो एवरीवन, मैं हूं शिता और आप देख रहे हैं STUDY COMMERCE। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Money and Banking से रिलेटेड कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। आप हमारे वीडियो की PDF Download कर सकते हैं, इसके लिए आपको पेमेंट करना होगा रुपीज़ हंड्रेड का। ये एक वन टाइम पेमेंट है। आप फ़ोन पे, गूगल पे या किसी भी अदर यूपीआई से दिए गए नंबर seven three one seven two four double zero one seven इस पर पेमेंट करके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो इस नंबर पे व्हाट्सअप करके भी आप हमसे बात कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, money is what money does, who said this. मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे, ये बात किसने कही है? चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, वॉकर, रॉबर्टसन, क्राउथर और पॉल एंजिग। तो ये स्टेटमेंट दिया है वॉकर ने। इस तरीके के जो भी क्वेश्चंस हैं जिसमें कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं या किसी की डेफिनेशंस दी हुई हैं, किसी की राइटर की डेफिनेशन दी हुई है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। ये डायरेक्टली एग्जामिनेशन में पूछ दिए जाते हैं। या इसके अलावा और भी डेफिनेशंस हो सकती हैं अलग-अलग थिंकर्स की, अलग-अलग इकोनॉमिस्ट की, और हमें बताना होगा कि ये किसने दी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, bad money drives out good money out of circulation, ये स्टेटमेंट किसने दिया है? बुरी मुद्रा या खराब मुद्रा अच्छी मुद्रा को चलन से बाहर कर देती है, ये बात किसने कही है? चार ऑप्शन है आपके पास, जेमकिंस, थॉमस ग्रेशम, सैमुअल्सन और Adam Smith. Bad money drives out good money out of circulation, यानी कि एक खराब मुद्रा अच्छी मुद्रा को चलन से बाहर कर देती है, ये ग्रेशम का लॉ है। ग्रेशम का मानना था कि जो पुरानी मुद्रा है या जो खराब मुद्रा है, अगर उसकी संख्या, अगर उसका नंबर बहुत ज़्यादा है तो वो इकोनॉमी में सर्कुलेट होती रहेगी और जो गुड money है यानी अच्छी मुद्रा है उसको सर्कुलेशन से बाहर कर देगी। जैसे अगर आपके पास पुराने सौ का नोट है और एक आपके पास नया सौ का नोट है, तो ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे कि जो नया सौ का नोट होगा वो उसे आप अपने पास रखेंगे, सेव करके रखेंगे, और जो ये पुराना सौ का नोट है यही आप ट्रांजैक्शन के लिए यूज़ करेंगे। इसी प्रकार से जब ये सौ का नोट किसी और के पास जाएगा, मान लीजिए मिस्टर ए से मिस्टर बी के पास गया, मिस्टर बी भी यही सोचेंगे कि नया जो नोट है वो हम रख लेते हैं, बाद में काम आएगा, पुराने नोट को हम बाहर निकाल देते हैं सर्कुलेशन में, इसी को एक्सचेंज के लिए यूज़ करते हैं। इस प्रकार से यही जो पुरानी मुद्रा है ये सर्कुलेशन में रहेगी, ये ट्रांजैक्ट होती रहेगी और नई मुद्रा चलन से बाहर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, value of money refers to. Value of money क्या होता है? पहला ऑप्शन है gold purchased by money, general purchasing power of money, demand for money, value intrinsic in money.
वैल्यू ऑफ money यानी money की वैल्यू किस पर बेस्ड होती है, तो general purchasing power of money पे। जो वैल्यू ऑफ money है ये डिपेंड करता है उसकी परचेजिंग पावर पे, यानी कि जो money है उससे आप कुछ खरीद सकते हैं, कुछ परचेज कर सकते हैं, तो हम कहते हैं, कह सकते हैं कि money की कुछ वैल्यू है जिसकी वजह से हम इसे एक्सचेंज में या परचेजिंग में यूज़ कर पा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a function of money. चार ऑप्शंस आपको यहाँ दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि इनमें से money का फंक्शन कौन सा नहीं है, money का, मुद्रा का कार्य कौन कौन सा नहीं है। पहला है मीडियम ऑफ एक्सचेंज, दूसरा है स्टोरेज ऑफ वैल्यू, तीसरा है स्टेबलाइजेशन ऑफ प्राइसेस और नेक्स्ट है यूनिट ऑफ मेजरमेंट। तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि money के, मुद्रा के क्या-क्या फंक्शंस हैं, क्या कार्य हैं। तो मेन functions of money, मुद्रा के जो मुख्य कार्य हैं वो है medium of exchange and measure of value. अगर आपसे पूछता है मेन फंक्शंस, money के मेन फंक्शंस क्या हैं, तो हम दो फंक्शंस इसमें इंक्लूड करते हैं, मीडियम ऑफ एक्सचेंज और मेजर ऑफ वैल्यू। अब मीडियम ऑफ एक्सचेंज का मतलब क्या है, तो फंक्शन है money का कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज, यानी कि अगर आपको कोई भी चीज़ परचेज करनी है तो वो किसके द्वारा की जाती है, money के द्वारा की जाती है। मान लीजिए आप मार्केट में जाते हैं, आपको क्लोथ्स खरीदना है मार्केट में जा कर के, तो इन क्लोथ्स को परचेज करने के बदले आप सेलर को क्या देंगे, money देंगे। यानी कि कोई भी प्रोडक्ट अगर आपको खरीदना है तो उसके एक्सचेंज में या उसके बदले में आप money देते हैं सेलर को। तो money की वजह से या money के कारण जो भी एक्सचेंज है वो पॉसिबल हो पा रहा है। पुराने टाइम में क्या चीज़ें होती थी, बार्टर सिस्टम हुआ करता था जिसमें कमोडिटी को एक्सचेंज किया जाता था, कमोडिटी के बदले कोई money नहीं होती थी। तो वहाँ प्रॉब्लम होती थी डबल कोइंसिडेंस की। डबल कोइंसिडेंस का मतलब है कि ज़रूरी नहीं है कि जो दो लोग ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उन दोनों के पास जो जो प्रोडक्ट्स हैं असल में उनको एक्सचेंज में वही चाहिए हो। यानी अगर मिस्टर ए और मिस्टर बी आपस में गुड्स को एक्सचेंज करना चाहते हैं, ए के पास वीट है यानी गेहूँ है और बी के पास राइस है, चावल है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि एक्सचेंज करने पर बी को वीट ही चाहिए हो और ए को राइस ही चाहिए हो, हो सकता हो बी को राइस के बदले में पल्सेस चाहिए हो, तो यहाँ पर ए से वो कोई एक्सचेंज नहीं कर सकती। तो इस तरीके की जो प्रॉब्लम थी उसको रिमूव करता है money. money की वजह से एक्सचेंज जो है वो आसान हो जाता है, हम आसानी से कोई भी चीज़ money के बदले में, मुद्रा के बदले में खरीद सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें मेजर ऑफ वैल्यू। किसी भी प्रोडक्ट की जो वैल्यू होती है वो मेजर होती है money में।
अगर आप मार्केट में एक पैकेट बिस्किट भी लेने जाते हैं और आपको बताना है इसकी जो वैल्यू है वो कितनी है, आपने बताया दस रुपये, तो ये क्या है, हमने money में डिटरमाइन किया, money में बताया कि जो प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू कितनी है, उसकी वैल्यू क्या है, तो दस रुपये है और ये क्या है, money में है। नेक्स्ट है सेकेंडरी functions of money. तीन सेकेंडरी फंक्शंस आपको दिए गए हैं, standard of deferred payment, store of purchasing power और means of transferring purchasing power. सबसे पहला है standard of deferred payment. Standard of deferred payment का मतलब है कि money की वजह से आप फ्यूचर में भी पेमेंट कर सकते हैं। Money क्या है, जनरली एक्सेप्टेबल। अगर आप किसी से कुछ पैसे उधार लेते हैं तो फ्यूचर में आप क्या कर सकते हैं कि उसको money में पेमेंट कर सकते हैं। कमोडिटीज़ या बार्टर सिस्टम में ये काफ़ी टफ होता था क्योंकि कमोडिटीज़ को रिटर्न करना, आपने कुछ बोरो किया है उसके बदले में कमोडिटी देना टफ हो जाता है। तो यहाँ डिफर्ड पेमेंट, फ्यूचर में पेमेंट कर सकते हैं। आज आपने किसी से उधार लिया तो कल को आप उसको पेमेंट कर सकते हैं money के फॉर्म में। नेक्स्ट है स्टोर ऑफ परचेजिंग पावर। जो money है इसको हम स्टोर कर सकते हैं यानी कि सेव कर सकते हैं। बार्टर सिस्टम में सेविंग पॉसिबल नहीं था क्योंकि वहाँ कमोडिटीज़ हैं और अगर कमोडिटी पेरिशेबल है जिसे हम कुछ दिन के लिए रख सकते हैं उसके बाद वो ख़राब हो जाएगी तो उसको स्टोर करना पॉसिबल नहीं है। तो money जो है वो क्या करती है कि सेव किया जा सकता है, सेविंग्स की जा सकती है, उसको स्टोर किया जा सकता है फ्यूचर यूज़ के लिए। नेक्स्ट है means of transferring purchasing power. अगर आपको परचेजिंग पावर ट्रांसफ़र करनी है तो वो भी money के फॉर्म में या money में की जा सकती है। यानी आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा, अब आपने उसको किसी और को सेल कर दिया, तो जो परचेजिंग पावर है वो क्या हो जाती है, ट्रांसफ़र हो जाती है एक पर्सन से दूसरे पर्सन को। तो money में जो जनरल एक्सेप्टेबिलिटी यानी यही जो money है वो हर जगह इसी फॉर्म में इस्तेमाल की जाती है और एक्सेप्ट की जाती है, तो आसानी से जो परचेजिंग पावर है उसको ट्रांसफ़र किया जा सकता है। आज आपने कोई लैंड खरीदा किसी एक कंट्री में, आपने क्या किया, उसको बेच दिया, उसके बाद किसी नई जगह जाके आपने कोई नई प्रॉपर्टी खरीद ली, तो ये क्या हुआ, जो ये परचेजिंग पावर थी, जो लैंड आपने खरीदा उसको सेल करके अब आप दूसरी जगह उसी पैसे से क्या कर सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। तो परचेजिंग पावर एक पर्सन से दूसरे पर्सन, एक स्थान से दूसरे स्थान आसानी से ट्रांसफर की जा सकती है। नेक्स्ट है contingent and other functions of money. सबसे पहला है basis of credit. Basis of credit है, आसानी से लोन लिया जा सकता है, किसी से आप पैसे बोरो कर सकते हैं, कोई आपको पैसे लेंड कर सकता है। दूसरा है facilitate distribution of social income. जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, लैंड, लेबर, कैपिटल, इन सबसे जो कार्य लिया जाता है उसकी जो पेमेंट की जाती है वो money में की जाती है। नेक्स्ट है equalise marginal utilities and marginal productivities. आप किसी प्रोडक्ट को अगर कंज्यूम करते हैं तो उसकी यूटिलिटी इस बात पे डिपेंड करती है कि आपने उस पर कितना money खर्चा किया है, उस प्रोडक्ट को खरीदने में आपने कितना ज़्यादा खर्च किया है। यानी आपकी यूटिलिटी किस पे डिपेंड करेगी, आपके एक्सपेंडिचर पे करेगी कि एक प्रोडक्ट को खरीदने में आपने कितना एक्सपेंडिचर किया हुआ है। दूसरा, ये मार्जिनल प्रोडक्टिविटीज़ को भी इक्वलाइज करता है। जो वेरियस फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनकी जो एफिशिएंसी है या प्रोडक्टिविटी है वो किसके साथ इक्वलाइज की जाती है, तो money के साथ की जाती है जो कि उनको पे किया जा रहा है। यानी कि उनकी एफिशिएंसी या प्रोडक्टिविटी के अनुसार उनको पैसे या money दिया जाता है। नेक्स्ट है money increases the productivity of capital. Money क्या करता है, कैपिटल की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाता है। सबसे बेस्ट है लिक्विड फॉर्म में कैपिटल का होना, जिसको इजीली आप ट्रांजैक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास कैश है तो आसानी से ट्रांजैक्शन किया जा सकता है। तो money की वजह से जो कैपिटल है उसकी प्रोडक्टिविटी में इंक्रीज आता है, क्योंकि कैपिटल जब money फॉर्म में है, लिक्विड फॉर्म में है, तो आसानी से इसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र किया जा सकता है। नेक्स्ट है मेंटेन्स रीपेमेंट कैपेसिटी। आपने किसी से लोन लिया है, कुछ पैसे उधार लिए हुए हैं, तो फ्यूचर में आप क्या कर सकते हैं, उसको रीपे कर सकते हैं money के फॉर्म में, क्योंकि money के money जो ये है ये जनरली एक्सेप्टेबल है, हर जगह इस money को एक्सेप्ट किया जाता है, तो money में आप रीपेमेंट आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट है represents generalise purchasing power. Money जो होता है ये जनरलाइज परचेजिंग पावर को बताता है, यानी कि अगर हमें कोई भी प्रोडक्ट खरीदना है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, money का इस्तेमाल करना होगा। जो परचेजिंग पावर है वो क्या होती है, money पे आधारित होती है, यानी आपके पास जितना money अवेलेबल होगा आपकी परचेजिंग पावर इसी बात पर डिपेंड करेगी। कई बार जो पैसे हमारे पास होते हैं उनको हम डिफरेंट यूजेस के लिए, अलग-अलग यूजेस के लिए प्रयोग करते हैं। यानी अगर आपके पास money है तो आपके हाथ में परचेजिंग पावर है उतने तक के, जितना आपके पास money अवेलेबल है उतने तक की कोई भी प्रोडक्ट या सर्विसेज को खरीदने के लिए। नेक्स्ट है लिक्विडिटी टू कैपिटल। तो money कैपिटल को लिक्विडिटी देता है। जो लिक्विड फॉर्म में कैपिटल होती है उसको मेंटेन करके रखा जाता है ताकि जो रेगुलर के ट्रांजैक्शंस हैं उनको आसानी से किया जा सके। तो वापस से हम अपने क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन था which of the following is not a function of money. तो medium of exchange function of money है, स्टोरेज ऑफ वैल्यू है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट है, लेकिन स्टेबलाइजेशन ऑफ प्राइसेस नहीं है। तो यहाँ आंसर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a social evil of money. पहला है ट्रेड साइकिल, दूसरा है फ्रॉड, तीसरा है मर्डर, चौथा है करप्शन। यहाँ हमारा आंसर होगा A, trade cycles. Trade cycle क्या है, ये एक इकोनॉमिक एविल है, जबकि फ्रॉड, मर्डर्स और करप्शन ये सोशल एविल्स हैं।
इनके बारे में देख लेते हैं। evils of money दो तरीके के हैं, एक इकोनॉमिक एविल है, एक सोशल एविल है। सबसे पहले इकोनॉमिक एविल है, ट्रेड साइकिल। money की वजह से ट्रेड साइकिल आपको देखने को मिलती है। बूम की सिचुएशन आती है, धीरे धीरे फिर डिप्रेशन की सिचुएशन आपको देखने को मिलती है। money के कारण आपको कभी बहुत ज़्यादा उछाल देखने को मिलता है, कभी बहुत ज़्यादा डाउनवर्ड सिचुएशन देखने को मिलती है। तो ये ट्रेड साइकिल की वजह से क्या होता है, इंस्टेबिलिटी आती है इकोनॉमी में। कभी इन्फ्लेशन की सिचुएशन आ जाएगी, कभी डिफ्लेशन आ जाएगा, यानी कभी इकोनॉमी में अच्छी सिचुएशन रहती है, कभी बहुत ख़राब होती है। तो ये सब क्या होता है, money की वजह से आपको देखने को मिलता है। ट्रेड साइकिल जो ये काम करता है ये money पर ही बेस्ड होता है। अगर किसी इकोनॉमी में money ना हो तो वहाँ ट्रेड साइकिल नहीं होगी। नेक्स्ट है ओवर कैपिटलाइजेशन। money की वजह से अक्सर हमें ओवर कैपिटलाइजेशन या ओवर प्रोडक्शन की सिचुएशन देखने को मिलती है। जैसे जो money है वो आसानी से बोरो किया जा सकता है, तो ऐसी सिचुएशन में जो कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं, ज़्यादा कैप पैसे बोरो कर कर उसे स्टोर करके अपने पास रख लेती हैं। तो यहाँ क्या है, ओवर कैपिटलाइजेशन आपको देखने को मिलती है। जितनी money की ज़रूरत थी उससे ज़्यादा हमने क्या किया है, बोरो करके रखा हुआ है। इसी रीज़न से ओवर प्रोडक्शन की सिचुएशन भी आती है। जब money का ज़्यादा यूटिलाइजेशन करके हम अधिक प्रोडक्शन कर देते हैं, जितना रिक्वायर्ड होता है उससे ज़्यादा प्रोडक्शन हम कर देते हैं, तो ये क्या है, आगे फ्यूचर के लिए ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है। नेक्स्ट है वैल्यू ऑफ money. जो वैल्यू ऑफ money होती है ये फ्लक्चुएट करती रहती है, कभी भी सेम नहीं रहती है। तो ये जो इंस्टेबिलिटी है वैल्यू ऑफ money की, कि money की वैल्यू या तो बहुत ज़्यादा हो जाती है या तो कम हो जाती है, ये डिपेंड करता है कि कितनी करेंसी सर्कुलेट की जा रही है इकोनॉमी में। अगर बहुत ज़्यादा पेपर money या करेंसी को इशू कर दिया जाता है तो ये क्या, ऐसी स्थिति में इन्फ्लेशन की सिचुएशन देखने को मिलती है जब लोगों के पास बहुत ज़्यादा अधिक पैसे होते हैं, और ऐसी सिचुएशन में जो प्राइजेज होती हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ती हैं। उसका कारण क्या है, क्योंकि लोगों के पास ज़्यादा पैसे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस देने को तैयार होते हैं। तो इन्फ्लेशन के दौरान क्या होता है, ज़रूरत से ज़्यादा जो money है, जो पेपर money है, उसको छाप दिया जाता है या इकोनॉमी में वो सर्कुलेट होती है, जिसकी वजह से प्राइजेस बढ़ जाते हैं। इसी के विपरीत जितनी ज़रूरत हो अगर उससे कम, अगर उससे लो पेपर money सर्कुलेट हो रही है तो यहाँ पे जो सिचुएशन होती है वो डिफ्लेशन की होती है। इसमें क्या हो जाता है कि कम लोगों के पास कम पैसे होते हैं तो जो प्राइस होती है वो भी क्या करती है, धीरे धीरे घटने लगती है। क्यों घटने लगती है भाई, लोगों के पास जब पैसे नहीं हैं तो वो ज़्यादा प्रोडक्ट्स को खरीदेंगे नहीं। ऐसी स्थिति में अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए, स्टॉक को बाहर निकालने के लिए जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो सेलर्स हैं, उन्हें अपने प्राइस को रिड्यूस करना पड़ता है और ऐसी स्थिति में उनको लॉसेस भी झेलने पड़ते हैं।
नेक्स्ट है कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म का मतलब है कि concentration of power in some hands. कुछ ही लोगों के हाथ में जो बहुत अमीर हैं, जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं, उनके हाथ में पावर चली जाती है कैपिटलिज्म की स्थिति में। तो money की वजह से क्या होता है कि जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं उनके पास जो इकोनॉमिक पावर है वो ज़्यादा है और दूसरे लोगों के पास कंपैरेटिवली कम होती है। इस रीज़न से आपको कैपिटलिज्म देखने को मिलता है। तो ये कुछ इकोनॉमिक एविल्स हैं money के। नेक्स्ट है सोशल एविल्स। पहला है फ्रॉड। आप देखते हैं money की वजह से काफ़ी फ्रॉड देखने को मिलता है, लोग पैसे का गबन करते हैं। दूसरा डकैती होती है, मर्डर्स आप देखते हैं पैसे के कारण होते हैं, और करप्शन, ये भी क्या होता है money की वजह से आपको देखने को मिलता है। तो ये कुछ सोशल एविल्स हैं money के। नेक्स्ट क्वेश्चन है money is a standard for deferred payment, this function of money comes under which category? Primary function, secondary function, contingent function या अदर फंक्शंस। तो जो स्टैंडर्ड फॉर डिफर्ड पेमेंट है ये क्या है आपका सेकेंडरी फंक्शन का हिस्सा है। तो यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा second, money is standard for deferred payment, ये money का सेकेंडरी फंक्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one rupee note इंडिया में कौन इशू करता है? चार ऑप्शन है आपके, आरबीआई, एसबीआई, फाइनेंस मिनिस्ट्री या नन ऑफ दी अबव। तो चलिए देख लेते हैं। ये आप देख सकते हैं वन रुपी का नोट है। तो ये जो वन रुपी का नोट है आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसे इशू करती है। और यहाँ पे साइन अगर आपसे पूछता है कि सिग्नेचर वन रुपी के नोट पे किसकी होती है तो फिनांस सेक्रेटरी के। इस बात को अच्छी तरह से याद रखें कि एक रुपए के नोट को भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो फिनांस मिनिस्ट्री है वो इशू करती है इस एक रुपए के नोट को, और इस पे सिग्नेचर फिनांस सेक्रेटरी का होता है। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर यहाँ हो जाएगा finance ministry. Government of India की फाइनेंस मिनिस्ट्री एक रुपए के नोट को इशू करती। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is black money? चार ऑप्शन है आपके, illegal money, bad money, illegal income या all of the above. Black money का मतलब है इलीगल या गलत तरीके से लीगैलिटी के साथ पैसे न अर्न करना। जब कोई व्यक्ति गलत तरीके से कुछ रॉन्ग डीड्स करके पैसे कमाता है, इनकम जनरेट करता है जो कि वैध नहीं होते हैं, तो उस money को हम black money कहते हैं। यानी ऐसी इनकम जिसका कोई लिखित, कहीं इसकी कोई डेटा या इंफॉर्मेशन रिटर्न में आपको अवेलेबल नहीं होगा, तो जो लोग भी ब्लैक मनी अर्न करते हैं उसको वो किसी भी डायरेक्ट ट्रांजैक्शन में इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि वे अपने आप को बचा के रखने की कोशिश करते हैं कि किसी को उनकी इस इनकम के बारे में पता न चले। और ये जो money होती है इसकी कहीं पर भी अकाउंटिंग नहीं की जाती है, यानी कोई भी रिकॉर्ड इसकी अर्निंग का, इस इनकम का नहीं रखा जाता है, क्योंकि ये गलत तरीके से, अवैध तरीके से इसको अर्न किया गया है। तो आज के इस वीडियो में हमने डिस्कस किया money से रिलेटेड कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। होपफुली ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। Thank you.